पल्लेकेले अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम में शुक्रवार को श्रीलंका और Afghanistan के बीच पहले एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैच में Afghanistan ने तीन मैचों की श्रृंखला में 60 रन की शानदार जीत दर्ज की। ट्विटर Afghanistan की जीत से गूंज उठता है, जहां कई क्रिकेट सितारे अफगान टीम के प्रदर्शन की प्रशंसा करते हैं। इससे पहले Ibrahim Zadran के शानदार शतक, Rahmat शाह और रहमानुल्लाह गुरबाज के अर्धशतक और नजीबुल्लाह ज़दरन के एक कैमियो ने Afghanistan को उनके 50 ओवरों में दो सौ चौरानवे के सम्मानजनक कुल तक पहुंचाया। श्रीलंका के दो सौ पचानवे रनों का पीछा करते हुए सलामी बल्लेबाज Pathum Nissanka ने तिरासी गेंदों पर पिचासी रनों की शानदार पारी खेली, लेकिन मध्यक्रम पूरी तरह से खड़ा होने में विफल रहा क्योंकि निसांका को वास्तव में कभी भी वो समर्थन नहीं मिला जिसकी उन्होंने उम्मीद की थी। हालांकि हसरंगा भी साझेदारों से बाहर हो गए और उन्हें अन्य बल्लेबाजों से पर्याप्त समर्थन नहीं मिला। अंततः श्रीलंका दो सौ चौंतीस रन पर आउट हो गया। अगला वनडे मैच 27 नवंबर को कैंडी में है।